हाई गाइस वेलकम बैक टू मैं चैनल ब्रेकफस्स टू डिनर रेसिपी आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं सोया बीन की सब्जी जो खिवाबीन की बढ़िया होती है नुट्रेला भी हम जिसको वोलते हैं उसकी सब्जी बनाने के बहुत जादे एजी सी रेसिपी जो कि बहुत जादे बनाने स्टार्ट करते हैं तो इसके लिए मैंने जो चोटे साइस के आते हैं वह आपके जो भी अविलेवल या वह बाले सकते हैं उसके बाद में मैंने यहां पर डेर्ड़ कप सोया चंक्स लिए और उसको मैंने गरम पानी में सोक करके रग दिया 10-15 मिनिट के लिए इससे क्या होगा ना यह अच्छे से फूल जाएंगे और जो इसमें जो भी गंदगी हुगी है जो भी एक्स्ट्रा थोड़ा इसमेल जैसी रहते हैं वो सब इसमें से निकल जाएगी तो हमें इसको यह वाला प्रॉसेस बहुत जादा ज़रूरी करना है गरम पानी मे इसको एब्सौर्व कर लिया है देखे आप इहां पर ऑपर बहुत ही कम पानी यह पर देक पाएंगे और अची से फूल गई है अब हम देखें यह पे पानी बहुत अच्छे से अंदर अदर है तो हम इसको स्टुईज कर लेंगे जो भी एक्स्ट्रा पानी वह सब इसमें स पैन पैन में यहां पे डाला है थोड़ा सा ओई और उसको हमने फ्राइए करना है या पिर सौटे करना है जो सोया चंग से हमारे उनको यहां पे इसको सौटे कर लेंगे इससे क्या होगा जो भी सोया चंग स्मैल होते है वह सब निकल जाएगी और खाने में भी इसका टेस्क बहुत अच्छा हो जाएगा यह वाले इस वाले प्रोसेस को बिल्कुल भी स्किप नहीं करेंगे इसको जरूर करेंगे इसी से आपके जो अच्छे बनके रेडियोंगे अब यह अच्छे से एक दम कलर इसका चेंज हो जाएगा तब उसके बास निकाल के सेम कड़ाई में थोड़ा सा ओई लेंगे और उसमें हमने डाल दिया है तेज पता और साथ में जीरा भी डाल सकते हैं और उसके साथ में हमने यहां पर डाले एक बारी बारी चौप की हुई प्याज अच्छे से भुन जाएगी तब हम यहां पर डालेंगे एक चमच अध्रक लसन का है यह मेंने दो टॉमाटर का पेस्ट लिया है दो टॉमाटर को लिया घ्रान कर लिया था और यह देखि बेगा है जी सी तब तक हम इसे भूनेंगे और यहां पे आप देख सकते हैं यह बहुत अच्छे से भून गए हैं टमाटर अब कुछ मसाले एड़ करेंगे उसके लिए मैंने आदा चमच लाल मिट्च पाउडर आदा चमच हल्दी पाउडर और यहां पे मैंने डेड़ चमच धन्या सब्सक्षाज पाउडर नौने पानी पना चर्णे करेंगे तो थोड़ा सा जलने का डर रहता है तो थोड़ा सा पानी ऐडर देंगे जिससे कि हमारे मसाले जो है वह बहुत ही अच्छे से भूं जाएंगे और एक से दो मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे ऐसे मिक्स करक मिलकु कहा की कर्ड आ हैं मैं तीन चम में डालाई यहां तीन चम मट बोल होती है उससे तीन में यहां पर आपन कर्ड़ पर निए नौर्मिल बोल व्लिकर्पमज में उसके कर explaining मिलकुर्श के जrench और इसको एक से दो मिनिट के लिए मसाले के साथ में मिक्स कर लेंगे अच्छे से एक से दो मिनिट इसको लगातार चलाते हुए भूनना है जिससे की जो हमारा मसाला है वो सोय चंग्स के अंदर तक चला जाएगा और बहुत ही बढ़ी आसा एक डम टेस्ट देगा बूनने के बाद में हम यहाँ पे अड़ कर देंगे नमक क्योंकि अभी तक हमने कहीं भी नमक एड़ नहीं किया तो दही डालने के बाद ही हम नमक एड़ करेंगे देखिए हमने यहाँ पे इसमें नमक एड़ कर दिया है और साथ में स्लिट की हुई ग्रीन मिलविची भी डाल दी है फिर इसको मिक्स कर लेंगे और हमें एक बात का और ध्यान रखना है जब हम धही एड़ करेंगे ना मसाले में तो हम गैस को बिल्कुल आफ कर देंगे दर्वास हमारी दही ना फोड़ी फट जाएगी तो अब हम यहाँ पर अच्छे से बूनने के बाद में पानी डाल देंगे अब पानी हमें अपने अकॉर्डिंग डालना है आपको जितनी भी ग्रेवी रखनी है ना थिकिया फिर थिन उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर प पानी का यूज किया है डख के रख देंगे 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पे और उसके बाद में जो हमारी सब्जी है वो बनके बिल्कुल डेड़ी आप देख सकते हैं बिल्कुल भी ज्यादा पानी इसने अब्सॉर्ब नहीं किया है ग्रेवी हमारी अच्छे से एकदम हो र किस बाते हैं अब कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है क्या बनाए तो आप शोयाचणस की रेसीपी को जड़ू ट्राइ कर सकते हैं बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगती है तो आप भी रेसीपी को ट्राइग कीजेगा वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजे च थेंक यू